हेलो फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से हमारे देश में माहौल काफ़ी गर्म है। कुछ लोग बातें कहना चाहते हैं, कुछ लोग उन्हें बात करने नहीं देना चाहते हैं। पहली पार्टी ये कहती है कि हमें protest करने का, हमें डिसेंट करने का, हमें freedom of of speech and expression है हमारे पास। दूसरी पार्टी ये कहती है कि आप एंटी नेशनल हैं, आप एंटी इंडियन हैं, इसलिए हम आपको बातचीत करने नहीं देंगे। तो इसी दौरान जो du का जो ramjas college है वहाँ पे एक issue हो गया। उस issue को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इससे रिलेटेड जो भी राइट्स हैं वो हम लोग आज पढ़ेंगे। तो ये सब बातें तो हम लोग बाद में करेंगे, पहले हम आपकी जिज्ञासा मिटाते हैं। आखिर college में हुआ क्या, आखिर ramjas college में हुआ क्या, चलिए पहले वो जान लेते हैं। delhi university के जो ramjas college है उन्होंने एक दो दिन का सेमिनार आयोजित आयोजित किया। सेमिनार का नाम था कल्चर्स ऑफ protest. यहाँ पे कुछ बाहर के लोग आने वाले थे और यहाँ पे अपनी बातें कहने वाले थे। जो लोग आने वाले थे उनमें से एक था umar khalid और दूसरा था शहेला राशिद। इस issue में दो पार्टियां इन्वॉल्व थीं। पहली पार्टी थी लेफ्ट ग्रुप से, दूसरी पार्टी थी राइट ग्रुप से। जो लोग सेमिनार आयोजित कर रहे थे वो बिलोंग करते थे लेफ्ट से, उन्हें लेफ्ट का समर्थन प्राप्त था। और जो लोग इस सेमिनार का विरोध कर रहे थे वो थे राइट विंग ग्रुप। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ABVP, ये एक student ग्रुप है जिसे आरएसएस का समर्थन प्राप्त है। इन लोगों ने यह कहा कि umar khalid जो है वो उनको इस सेमिनार में नहीं बोलने देना है। क्यों? क्योंकि उन्होंने jnu में भारत विरोधी नारे लगाए थे। आपको याद होगा कि पहले एक वीडियो आया था जहां पे भारत तेरे टुकड़े होंगे, ऐसे ऐसे नारे लगे थे, उनमें ये जो umar khalid थे वो शामिल थे। तो आखिर issue क्या है? issue ये है कि ramjas college वाले सेमिनार करना चाहते थे, ABP वाले करने नहीं देना चाहते थे। तो इसी दौरान दोनों में झड़प हो गई। अगर टीवी की रिपोर्ट्स की माने तो ABP वालों ने उन्हें दौड़ा दौड़ा कर पीटा और पुलिस ने जो students थे उनका कोई समर्थन नहीं दिया, ABP वालों को उन्होंने रोका नहीं। ये मेरा कहना नहीं है, ये है मीडिया का कहना। तो इस पूरे इंसिडेंट के बाद क्या हुआ कि जो du के जो colleges हैं उन्होंने ABP के खिलाफ मार्चेज निकाले और ये मार्चेज अभी भी, जब मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, ये मार्चेज अभी भी जारी हैं, दिल्ली में हो रहे हैं। देश भर से काफ़ी सारे students इस मार्च के, के समर्थन में अपना जो समर्थन है वो जता रहे हैं। इसी दौरान एक लड़की है जिनका नाम है gurmehar kaur, इन्होंने एक मैसेज डाला ट्विटर पे। ये लोग ABP का विरोध कर रहे हैं और उन्होंने एक कैंपेन चला रखा है, save DU, save Delhi university campaign. इस पोस्ट के बाद उन्होंने एक और पोस्ट किया जो ये था। आपको बता दें कि इनके पिताजी ने कारगिल वार वीरगति को प्राप्त हुए थे, इसीलिए उन्होंने एक, एक पोस्ट डाला, Pakistan did not kill my dad, war killed him. तो इनके बाद जो अपने जो किरण रिजिजू जो हमारे जो मंत्री हैं उन्होंने एक और पोस्ट डाला। उनके बाद कई और लोगों ने कई और पोस्ट डाले, उनमें से एक पोस्ट ये था, एक पोस्ट ये था और एक पोस्ट ये था।
ये तीनों पोस्ट आपके एंटरटेनमेंट के लिए है, इनका हमारी पढ़ाई लिखाई से कोई संबंध नहीं है। तो हम लोग अब बढ़ते हैं आगे। जैसे कि मैं हमने आपको बताया कि अभी मैं जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो भी दिल्ली में इसके साथ ही protest चल रहे हैं। लोगों के व्यवहार को देखते हुए जो लड़की थी उन्होंने अपना जो समर्थन था उसको वापस ले लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इंडियन एक्सप्रेस है उन्होंने ये कहा है Gurmehar Kaur withdraws from save du campaign. फिर इनके सपोर्ट में एक और ट्वीट आया, congrats India, we just bullied a twenty year old into silence to feed our own delusion, मेरा भारत ट्रूली महान। तो देखिए ये फोटो मैंने आपको क्यों दिखाया, इसका इसका दिखाने का मतलब क्या था? ये जो लड़की थी वो बस अपनी बात कहना चाहती थी, वो बस ये कहना चाहती थी कि मैं ABP से डरती नहीं हूँ और हमें उनका विरोध करना चाहिए। तो वो बस अपना जो right to freedom of speech and expression था बस वो एक्सरसाइज कर रही थी। इतना कुछ होने के बाद हमें कुछ issues मिलते हैं डिस्कस करने के लिए। पहला issue है एंटी नेशनल। ऑल इंडिया विद्यार्थी परिषद ABVP, उन्होंने ये कहा कि जो umar khalid हैं वो उन्हें नहीं बोलने देना चाहिए क्योंकि वो एंटी नेशनल हैं, उन्होंने भारत विरोधी नारे लगाए। तो हमें एंटी नेशनल मतलब क्या होता है ये वो डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो ABP था उन्होंने क्या किया, उन्होंने सेमिनार का protest किया। तो क्या उन्हें protest करने का राइट था? Protest क्या होता है, what is right to protest, हम लोग ये डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि right to freedom of speech क्या है, क्या इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन, इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन है, क्या इस पर कोई पाबंदी लगा सकती है सरकार, हम लोग वो देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि आखिर एंटी इंडियन होता क्या है। एंटी इंडियन का सीधा मतलब है hostility towards India, Indians and Indian culture. देखिए ये एक बड़ा ही वेग वर्ड है, क्यों? क्योंकि इंडियन कल्चर को डिफाइन नहीं किया गया है, कौन सी चीज़ इंडियन कल्चर के अंदर आती है या बाहर जाती है, इससे इसको डिफाइन करने वाली कोई अथॉरिटी नहीं है। कोई कहेगा कि गाय हमारे इंडियन कल्चर में आता है, कोई कहेगा कि यज्ञ हमारे इंडियन कल्चर में आता है, कोई कहेगा कबड्डी, कोई कहेगा लट्टू, ये सब हमारे इंडियन कल्चर में आते हैं। तो कौन सी चीज़ इंडियन कल्चर में आती है ये डिफाइन करना बड़ा ही मुश्किल है, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति किसी चीज़ का विरोध करता है और कुछ लोग कहते हैं कि ये चीज़ इंडियन कल्चर के अंदर आती है, तो क्या कहेंगे, वो कहेंगे कि वो जो व्यक्ति जो विरोध कर रहा था वो एंटी इंडियन है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूँ कि काउ, काउ जो है वो इंडियन कल्चर के अंदर आता है, ठीक है। यहाँ पे एक व्यक्ति है ए, अगर इसने काउ का विरोध किया, ठीक है, तो मैं क्या कह सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ कि वो एंटी इंडियन है क्योंकि उसने इंडियन कल्चर का विरोध किया, ठीक है। अब मैं तो कह रहा हूँ काउ, कोई और आ जाएगा वो कहेगा कि बैल, बैल इंडियन कल्चर के अंदर आता है। इसी तरह कुछ और लोग आएंगे, कुछ और नए नए टर्म्स जोड़ते जाएंगे। तो एंटी इंडियन क्या है इसे डिफाइन करना बड़ा ही मुश्किल है। दूसरा वर्ड है डिसेंट। डिसेंट का मतलब होता है जो मेजोरिटी या ऑफिशियली हेल्ड ओपिनियन है उससे अलग मत रखना। आप कहते हैं कुछ बात, मैं कहता हूँ कुछ बात, मैं आपसे सहमत नहीं हूँ, ठीक है, तो ये होती है डिसेंट। फॉर एग्जाम्पल, अगर सात जज का कोई बेंच है, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है जिसमें सात जज हैं, इनमें से सात में से अगर पाँच जज ने कहा कि किसी व्यक्ति को फांसी देनी है, ठीक है, पाँच लोगों ने कहा, पाँच जज ने कहा किसी को उसे फांसी देनी है, मगर सात में से दो ने यह कहा कि नहीं, उसे फांसी नहीं देनी चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे मेजोरिटी क्या है? मेजोरिटी कह रही है कि उसे फांसी देनी चाहिए, मगर जो दो लोग थे उन्होंने डिसेंट किया, उन्होंने कहा कि इसे फांसी नहीं देनी चाहिए। तो ये मतलब है डिसेंट का। तो देखिए, हमें डिसेंट करने का अधिकार है क्या? सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि अगर किसी देश में डेमोक्रेसी है तो वहाँ पे डिसेंट का अधिकार भी है। अगला टर्म है protest. protest का मतलब क्या होता है? protest का मतलब होता है किसी भी चीज़ के प्रति डिसअप्रूवल एक्सप्रेस करना या उसका विरोध करना। तो हम लोग ये देखते हैं कि इंडिया में किसी को protest करने का अधिकार है क्या? सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि right to peaceful protest is a fundamental right. Fundamental right का मतलब ये कि अगर कोई आपका protest करने का अधिकार छीनता है तो आप सुप्रीम कोर्ट में सीधा जा सकते हैं। आप एक रिट पिटीशन फाइल करके आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं कि इस इंस्टीट्यूशन ने मेरा ये अधिकार छीना है। मगर ये जो राइट टू protest है, है it is subject to reasonable restriction, मतलब जो स्टेट है वो इस पर रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। स्टेट मतलब क्या? स्टेट मतलब देश, capital S T A T E, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कैपिटल है, स्मॉल नहीं है। अगर स्मॉल होगा तो वो कहलाएगा राज्य। तो आपको ये राइट टू जो protest है वो कौन देता है? राइट टू protest हमें देता है आर्टिकल 19। आर्टिकल 19 में छह अधिकार दिए गए हैं, इनमें से एक है right to freedom of speech and expression. तो अगर आप कोई स्लोगन रेज करते हैं और अगर आप पीसफुली protest करते हैं तो आप अपना राइट एक्सरसाइज कर रहे हैं, बस आप कोई ऑफेंसिव लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं कीजिए। तो देखिए, ABP जो था उन्होंने भी तो protest किया था, उन्होंने भी तो सेमिनार का protest किया था, तो क्या वो सही थे? ABP तब तक सही था जब तक उन्होंने फोर्स का प्रयोग नहीं किया था, जब तक वो अपनी बातें कह रहे थे, जब तक अपनी बातों से protest कर रहे थे, तब तक वो सही थे। जिस समय उन्होंने अपने फोर्स का प्रयोग किया तब वो गलत हो गए, तब उन्होंने अपने जो राइट टू protest है उनका मिसयूज़ किया। अब हमें देखना है freedom of speech and expression के बारे में। हम ये क्यों पढ़ें? देखिए, जो ramjas college वाले थे वो अपनी बातें कहना चाहते थे, वो अपने विचार रखना चाहते थे, मगर कुछ लोगों ने उन्हें ये विचार रखने नहीं दिया। तो अब हम लोग ये देखेंगे कि क्या उन्हें विचार रखने का अधिकार था, क्या उन्हें स्पीच और एक्सप्रेशन करने का अधिकार था। तो देखिए, शुरू शुरू में मतलब कि ओरिजिनली संविधान ने सात फंडामेंटल राइट्स दिए थे हमारे जो भारत के नागरिक हैं उनको, right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational rights, right to property, right to constitutional remedies. इसमें जो राइट टू प्रॉपर्टी था इसको हटा दिया गया फंडामेंटल राइट से, ठीक है, इसे एक लीगल राइट बना दिया गया। सो, अभी केवल अब छह फंडामेंटल राइट्स हैं।
इन छह फंडामेंटल राइट में से जो राइट टू फ्रीडम है, इसके अंतर्गत आता है right to freedom of speech and expression, right to assembly, right to association, right to movement, right to residence, right to profession. इनमें से हमें सबसे इंपॉर्टेंट जानना है freedom of speech and expression के बारे में। जैसा कि अभी हमने देखा कि जो आर्टिकल 90 है वो हमें छः अधिकार प्राप्त प्रदान करता है। उनमें से पहला राइट है वो right to freedom of speech and expression. ये जो राइट है वो किसी भी स्टेट एक्शन के खिलाफ है। मतलब कि अगर आपको स्टेट, मतलब अगर आपको कोई कोई जो गवर्नमेंट है वो अगर आपको अपनी बातें कहने से रोकती है तो आप इस अधिकार का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस फंडामेंटल राइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर ये जो अधिकार है वो प्राइवेट इंडिविजुअल के खिलाफ नहीं है। दूसरी बात ये कि ये जो छह अधिकार हैं ये केवल इंडिया के सिटीजन को ही हासिल है, मतलब जो भारतीय नागरिक हैं उन्हें ही हासिल है। जो फॉरेनर यहाँ पे रह, आके रह रहे हैं, जो विदेश के जो नागरिक हैं वहाँ, वो यहाँ के रह रहे हैं, उन्हें ये अधिकार नहीं है। तो देखिए, आपके पास freedom of speech and expression है, ठीक है, मतलब आप अपनी बातें कह सकते हैं, अपनी बातें दूसरों को बता सकते हैं, मगर यहाँ पे एक लिमिटेशन है, आप हर बात नहीं कह सकते, ठीक है। भारत के संविधान ने स्टेट को, मतलब कि गवर्नमेंट को एक अधिकार दिया है कि वो कोई रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन इम्पोज कर सकता है, मतलब कि किसी भी भारत के नागरिक को अपनी बात कहने से रोक सकता है अगर वो sovereignty and integrity of India को अफेक्ट करता हो, सिक्योरिटी ऑफ अ स्टेट को अफेक्ट करता हो, contempt of court, defamation, incitement to an offence, अगर ये सब चीज़ें हैं तो सरकार आपको अपनी बात कहने से रोक सकती है। तो यहाँ पे एक बात देखिए, जो ramjas college वाले थे वो अपने विचार रख रहे थे, ठीक है, उन्हें किसने रोका? उन्हें रोका ABVP वालों ने। ये स्टेट नहीं है, इसीलिए हम लोग ये तो नहीं कह सकते कि जो स्टेट है उन्होंने ये अधिकार छीना लोगों से। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि सरकार ने ABVP पे कोई दबाव नहीं डाला, उन्हें, उन्हें आपने कंट्रोल नहीं किया, इसलिए उन्होंने जो बातें कहना चाहते थे उन्हें नुकसान पहुंचाया। एक बात और, जो लोग अपनी बातें कहना चाहते थे उन्हें अपनी बात कहने का अधिकार तो है, मगर हमें डिस्कस ये करना, करना है कि क्या उन्हें वो बात कहने का अधिकार है वो जो कहना चाहते थे। तो देखिए, मान लेते हैं कि जो लोग अपनी बात कहना चाहते थे वो अपनी बात सरकार के खिलाफ कहना चाहते थे, वो सरकार का विरोध कर रहे थे, मान लेते हैं कि वो उन्होंने सरकार का विरोध किया, ठीक, तो क्या आप उन्हें ये बात कहने से रोक सकते हैं? क्या वो जो बात कह रहे हैं वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं है और सेडिशन तो बिल्कुल नहीं है। मतलब कि अगर आप कोई ऐसी बात कहते हैं जहां पे आप गवर्नमेंट का कंटेम्प्ट कर रहे हैं, आप गवर्नमेंट का विरोध कर रहे हैं, तो वो जो है वो सेडिशन नहीं है, वो असंवैधानिक नहीं है, वो सेडिशन नहीं है, असंवैधानिक नहीं है तब तक जब तक कि आप कोई डिसऑर्डर नहीं करते, आप कोई वायलेंस नहीं करते, आप डिसऑर्डर और वायलेंस करने के लिए लोगों को उकसाते नहीं हैं। अब देखिए, जो ramjas college वाले थे वो लोग कर क्या रहे थे? उन लोगों ने एक सेमिनार किया था कल्चर्स ऑफ protest. यहाँ पे वो बातें कहने वाले थे protest के बारे में, ठीक है, इसके फ़ायदे नुकसान, भारत में protest का स्कोप क्या है, इत्यादि इत्यादि। तो देखिए यहाँ पर जो लिमिटेशंस लगाई गई थी संविधान के द्वारा, जो बातें कही गई थी वो उन्हें अफेक्ट नहीं करता। मतलब कि वो लोग जो बातें कह रहे थे वो भारत की अखंडता को, को प्रभावित नहीं करता था, वो भारत की सिक्योरिटी को प्रभावित नहीं करता था। इसी कारण से उनकी बातें आप असंवैधानिक नहीं मान सकते, उन्हें आप सेडिशन नहीं कह सकते। ऐसा ही एक ऐसा केस आया था, Shreya Singhal versus Union of India case. इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के सेक्शन 60 ए को असंवैधानिक करार दिया था और इसको नल एंड वॉइड कर दिया था। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि speech howsoever offensive, annoying and inconvenient can not be prosecuted unless वो पब्लिक ऑर्डर पे कोई इफेक्ट नहीं करता, पब्लिक ऑर्डर को खतरा नहीं पहुंचाता। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि expresses dissatisfaction against government can not be termed seditious unless it induces violence and a state of disorder. तो हम लोग ये डिसीजन ले देखते हैं कि जो, जो ramjas college वाले हैं वो अपनी बात कह रहे थे, वो अपनी बात सही तरीके से कह रहे थे, पीसफुली कह रहे थे और वो अपने जो अधिकार हैं उनका उपयोग कर रहे थे। और जो ABVP वाले हैं वो भी protest कर रहे थे सेमिनार के खिलाफ, ठीक है, वो भी शांतिपूर्वक प्रयोग कर रहे थे, मगर ये लोग इस शांति से उड़ करके फोर्स पे चले गए। जैसे ही वो फोर्स इस्तेमाल किए वैसे ही उन्होंने अपना अधिकार को दुरुपयोग करना शुरू किया। वहाँ पे पुलिस का ये कर्तव्य बनता था कि वो लोग ABVP वालों को रोकते और लॉ एंड ऑर्डर इस्टेब्लिश करते, मगर जो पुलिस थी उन्होंने इम्पार्शियलिटी नहीं दिखाई और वो लोग प्रोटेस्टर्स का साथ देती दिखी और उन्होंने अपना काम नहीं किया। तो इस वीडियो में हमने देखा कि ramjas college में आखिर हुआ क्या था, इनमें कौन-कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व थी, उन पार्टीज़ के राइट्स क्या-क्या थे, क्या वो लोग अपने राइट्स को फॉलो कर रहे थे, अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर रहे थे, क्या उन्हें वो काम करना अधिकार, अधिकार था जो वो लोग कर रहे थे। अभी तो ये issue चल ही रहा है, आगे भी आएगा, तो आगे की वीडियो में भी हम लोग आपको इसके अपडेट्स लाते रहेंगे। इसके बाद हम लोग कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में जिसमें मैंने सेक्शन 375 ऑफ इसको डिस्कस किया था, तो इसमें मैंने एक क्वेश्चन दिया था। ये क्वेश्चन था, there is a parliamentary system of government in India because Lok Sabha is elected directly by the people directly. B option था, parliament can amend the constitution, Rajya Sabha can not be dissolved, council of ministers is responsible to the Lok Sabha. आपको चुनना था कि इंडिया में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, क्यों? क्योंकि आंसर है डी। हमारे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं वो लोकसभा की ओर रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर लोकसभा ने नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर दिया तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिजाइन करना पड़ेगा, सरकार गिर जाएगी। ये जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है एक पार्लियामेंट्री सिस्टम की। यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव होता है वो लेजिस्लेचर की तरफ रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आप इसको देख सकते हैं, हमारे जो यूपीएससी और स्टेट के exam है उसमें काफ़ी काम आएगा।
अब हम लोग देखते हैं, देते हैं आपको एक क्वेश्चन। सवाल है, consider the following statements. Rajya Sabha has no power either to reject और to amend a money bill. Rajya Sabha को किसी भी मनी बिल को रिजेक्ट करने का और उसको अमेंड करने का पावर नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट है, Rajya Sabha can not vote on demands for grants. तीसरा स्टेटमेंट है, Rajya Sabha can not discuss the annual financial statement. आपके ऑप्शंस हैं A, B, C and D. A one only, B one and two only, C two and three only या डी सारे सही हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। इस सवाल का आंसर आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। इसका उत्तर मैं आपको अपने अगले वीडियो में दूंगा। Thanks for watching.